आप देख रहे हैं खबरों का नया पैमाना भोजपुर का अपना चैनल भोजपुर की आवास भोजपुर की आवास न्यूस चैनल के नेशनल कोरोना बुलेटिन में एक बार फिर आपका स्वागत है। इस से पहले 7 सितंबर को रिकॉर्ड 90802 संक्रमन के मामले दर्ज हुए थे। बही 24 घंटे में 1172 लोगों की जान चली गई है। देश में 2 सितंबर से लगातार हर दिन 1000 से जादा लोगों की मौत हो रही है। कोरोना संक्रमितों की कुल संख्या 44 लाग से जादा हो गई है। दुनिया में अभी संक्रमन के सबसे जादा मामले अमेरिका में हैं। लेकिन हर दिन अमेरिका से तीन गुने कोरोना मामले भारत में मिल रहे हैं। स्वास्थे मंत्राले के ताजा आकरों के अनुसार देश में अब कुल कोरोना संक्रमितों की संख्या 44 लाग 65 हजार हो गई है। इनमें से 75,062 लोगों की मौत हो चुकी है। राहत की बात है कि भारत में मृत्यू दर और एक्टिव केस रेट में लगातार गिरावत दर्ज की जा रही है। मृत्यू दर गिरकर 1.69 प्रतिशत हो गई। इसके अलावा एक्टिव केस जिनका इलाज चल है उनकी दर भी घटकर 21 प्रतिशत हो गई है। इसके साथ ही रेकवरी रेट यानी ठीक होने की दर 78 प्रतिशत हो गई है। है कोरोना संक्रमितों की संख्या के हिसाब से भारत दुशा का दूसरा सबसे प्रभावित देश है मौट के मामले में अमेरिका और ब्राजी के बाद भारत का नंबर है आज के कोरोना बुलेटिन में सिर्फ इतना ही अपने प्रदेश और शहर की ताजा खबरे देखने के देखे राती 9 बजे का कोरोना बुलेटिन